Hello students, once again I am back and you also are back. Topic चल रहा है, टॉपिक पे टॉपिक आ रहे हैं। फ्लूइड बहुत बड़ा चैप्टर है और आपको पता है मैं बहुत बड़ी वीडियोस अब नहीं बनाता, मैं एक टॉपिक पे एक वीडियो बनाता हूँ ताकि आप भी इंजॉय कर सको, पढ़ सको। बहुत लंबी वीडियो होने पे कभी-कभी प्रॉब्लम आ जाती है। अब वो टॉपिक बड़ा हो या छोटा हो, बस एक टॉपिक की एक वीडियो बनाता हूं मैं। टॉपिक बड़ा है तो बड़ी वीडियो जाएगी, टॉपिक छोटा है तो छोटी वीडियो जाएगी, बट बनेगा एक टॉपिक पे एक ही वीडियो। अब मैं आपको एक टॉपिक पढ़ा रहा हूं, टॉपिक का नाम है Intermolecular Forces। आज की क्लास का जो, आज की जो वीडियो बनेगी वो जो बन रही है वो इसी टॉपिक पे है। टॉपिक का नाम है इंटरमॉलिक्यूलर। कहा जाता है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है क्या? तो कहा जाता है बेटा ये जो फोर्स है, ये पहली बात तो ये अट्रैक्टिव फोर्स होता है, ये एक अट्रैक्टिव फोर्स होता है बेटा। This is the attractive force, this is the attractive force between molecules. Molecules, ये मॉलिक्यूल्स के बीच अट्रैक्टिव फोर्स होता है। हर एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, खींचता है, तो उसी फोर्स को हम कहते हैं मॉलिक्यूलर। ये दो मॉलिक्यूल्स के बीच अट्रैक्टिव फोर्स होता है, याद रखना। ये दो मॉलिक्यूल्स के बीच क्या होता है बेटा? अट्रैक्टिव फोर्स। जिस फोर्स से दो मॉलिक्यूल एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, खींचते हैं, they are attractive force. Her molecule एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है, उसी को मॉलिक्यूलर फोर्स। और जहां तक इस फोर्स का इफेक्ट होता है, जिस दूरी तक, एक लिमिट तय कर दी गई है ना कि दो मॉलिक्यूल्स के बीच इतनी डिस्टेंस होनी चाहिए तभी तक फोर्स काम करेगा, बहुत ज्यादा डिस्टेंस हो जाएगी तो फोर्स काम करना बंद कर देगा। तो उस रेंज को, उस डिस्टेंस को मॉलिक्यूलर रेंज कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? Molecular range. Molecular range का मतलब क्या हो गया? Distance between molecules, distance between molecules. जहां तक मॉलिक्यूल के बीच की वो डिस्टेंस जहां तक एक दूसरे पे ये फोर्स लगा पाएंगे, अट्रैक्टिव फोर्स लगा पाएंगे, जिस लिमिट तक तक, जिस लिमिट तक एक दूसरे पे फोर्स लगा पाएंगे, उस लिमिट को हम कहते हैं मॉलिक्यूलर रेंज। ओके, अब क्या कहा जाता है, इस मॉलिक्यूलर फोर्स के दो टाइप होते हैं, सुनो ध्यान से। पहला टाइप होता है कोहेसिव फोर्स, लिखने दो मैं हट जाऊंगा, दिखाई देगा आपको भी, दो मिनट रुक जाओ। और दूसरा फोर्स होता है एडेसिव फोर्स। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि what is cohesive force, what is adhesive force, तो याद रखना कोहेसिव फोर्स और एडेसिव फोर्स दोनों इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, लेकिन फर्क सुनो ध्यान से सुनो, फर्क क्या है। ये कहा जाता है ये जो है कोहेसिव फोर्स, ये जो होता है बेटा, ये इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है बिटवीन सेम मॉलिक्यूल्स।
of same substance. मतलब एक ही सब्सटेंस के दो मॉलिक्यूल्स के बीच जो लगेगा उसे कोहेसिव फोर्स कहते हैं। और इसके बारे में कहा जाता है ये जो फोर्स होता है बिटवीन सेम नहीं, between different molecule, between different molecules of different substance. मतलब ये हुआ कि मान लो वाटर में हमने एक वाटर है और वाटर के में कुछ और दूसरा लिक्विड मिला दिया, जस्ट एग्जांपल वाटर में आपने मिला दिया ऑयल, वाटर में आपने मर्क्यूरी मिला दिया, चलो वाटर में आपने ग्लिसरीन मिला दिया, कुछ एक एग्जांपल ले लो ना बेटा, वाटर में मर्क्यूरी मिला दिया एक एग्जांपल, तो वाटर वाटर मॉलिक्यूल के बीच जो अट्रैक्टिव फोर्स काम करेगा या मर्क्यूरी मर्क्यूरी के बीच जो काम करेगा वो फोर्स कहलाएगा, वो फोर्स कहलाएगा कोहेसिव फोर्स, सेम मॉलिक्यूल। और जो वाटर और मर्करी के बीच काम करेगा, अलग-अलग सब्सटेंस के मॉलिक्यूल्स हैं, उनके बीच जो अट्रैक्टिव फोर्स काम करेगा उसे एडेसिव फोर्स। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स के दो टाइप हो गए बेटा, एक कोहेसिव हो गया, एक एडेसिव हो गया। अगर दोनों मॉलिक्यूल सेम सब्सटेंस के हैं तो वो कोहेसिव फोर्स कहलाता है, और अगर वो दोनों मॉलिक्यूल अलग-अलग सब्सटेंस के हैं, अलग-अलग मटेरियल के हैं, अलग-अलग क्वांटिटी, अलग-अलग चीजों के हैं, तो उस अट्रैक्टिव फोर्स को, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स को हम एडेसिव, एडेसिव याद रखना। तो ये इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स के दो टाइप होते हैं। अब यहां पर इस पे समझना है तो कुछ कॉन्सेप्ट मैं आपको बता दूं, कुछ कॉन्सेप्चुअल चीजें बता दूं। तो क्या बताना चाहते हो कॉन्सेप्चुअल, ये देखो मैं क्या बताना चाहता हूं कॉन्सेप्चुअल। पहला कॉन्सेप्ट बताता हूं मैं कि एक सुनो, जैसे आता है कभी-कभी कॉन्सेप्ट कि water wet the inner wall of glass tube. ध्यान से सुनो, but mercury, but mercury doesn't, नहीं करता ऐसा, डजंट वेट। अगर आपने एक ट्यूब में दो ट्यूब है, एक में आपने वाटर रख दिया और एक में आपने बेटा मर्क्यूरी डाल दिया। यहां पे वाटर है, ये वाटर है, यहां वाटर डाल दिया बेटा और यहां मर्क्यूरी डाल दिया।
तो जो वाटर, जिस ट्यूब में वाटर है, जिस ग्लास ट्यूब में वाटर है बेटा, उसकी जो दीवारें होंगी इनर वॉल, ये इनर वॉल ये सब गीली हो जाएँगी, मतलब वेट हो जाएँगी। लेकिन जिस ट्यूब में मर्क्यूरी है उसके जो इनर वॉल है वो वेट नहीं होंगे, वो गीले नहीं होंगे। क्यों? सुनो ध्यान से। सबसे पहले मुझे बताओ, इसमें आ जाओ, इस वाले में, इसमें सोचो जरा और समझो, यहाँ पे ग्लास एंड वाटर मॉलिक्यूल के बीच जो फोर्स लगेगा वो कौन सा फोर्स होगा? बोलोगे एडेसिव फोर्स होगा सर। मैं कहूँगा हाँ बिल्कुल एडेसिव फोर्स होगा। कौन सा फोर्स होगा सर? एडेसिव फोर्स होगा। एडेसिव फोर्स होगा ना बेटा, किसके बीच? ग्लास और वाटर के बीच। और जो वाटर वाटर मॉलिक्यूल के बीच लगेगा, वाटर एंड वाटर मॉलिक्यूल के बीच लगेगा बेटा, उस फोर्स को क्या कहोगे आप? कोहेसिव फोर्स। बोलोगे हाँ सर कोहेसिव फोर्स कहेंगे। यहाँ क्या बताया जाता है सुनो, इस केस में मैं जो ये केस पढ़ा रहा हूँ आपको, इस केस में यह बताया जाता है यहाँ पर कि जो ग्लास और वाटर के बीच जो Intermolecular Force लगता है, ग्लास के मॉलिक्यूल और वाटर के मॉलिक्यूल के, यानी कि कोहेसिव, इसका मतलब एडेसिव फोर्स, कि ग्लास और वाटर अलग-अलग है ना, तो यहाँ पे क्या बताया जाता है कि जो एडेसिव फोर्स है वो स्ट्रॉन्गर हो जाता है किससे? कोहेसिव फोर्स। इसका मतलब क्या हो गया कि जो ग्लास जो अट्रैक्शन लगा रहा है वाटर के ऊपर वो स्ट्रॉन्गर है, और जो वाटर वाटर एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं वो वीक है। तो ऑब्वियसली ये वाटर मॉलिक्यूल आपस में अट्रैक्ट होने की बजाय ग्लास की तरफ अट्रैक्ट होंगे और इसकी दीवारें गीली हो जाएँगी। समझ रहे हो कॉन्सेप्ट को या नहीं समझ रहे हो? लेकिन यहाँ उल्टा होता है बेटा, यहाँ उल्टा होता है किसमें? मर्क्यूरी में। अगर हम मर्क्यूरी में जाते हैं तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो एडेसिव फोर्स होगा किसके बीच, बताना जरा, यहाँ पे किसके बीच होगा बेटा? यहाँ पे मर्क्यूरी एंड मर्क्यूरी के बीच कौन सा फोर्स लगेगा? कोहेसिव फोर्स। और ग्लास एंड मर्क्यूरी इसके बीच कौन सा फोर्स लगेगा बेटा? एडेसिव फोर्स। यहाँ पे उल्टा होता है, यहाँ पे जो कोहेसिव फोर्स होता है, कौन सा फोर्स? कोहेसिव, इसलिए तो शॉर्ट में, वो ग्रेटर होता है किससे? एडेसिव फोर्स से।
मतलब मरकरी मरकरी जो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे वो स्ट्रॉन्गर होगा, और जो ग्लास मरकरी मॉलिक्यूल को अट्रैक्ट करेगा वो वीक होगा। तो मरकरी मरकरी की तरफ एक दूसरे की तरफ अट्रैक्शन ज्यादा होगा, तो ये अंदर की तरफ आएँगे और बाहर की तरफ नहीं जाएँगे। जो ग्लास मॉलिक्यूल अट्रैक्ट करेगा मरकरी को, यानी एडेसिव फोर्स, ग्लास और मरकरी के बीच तो एडेसिव होगा, डिफरेंट डिफरेंट है, वो कमजोर हो जाएगा, वीक हो जाएगा, और मरकरी मरकरी के बीच जो कोहेसिव फोर्स होगा वो स्ट्रॉन्गर होगा। इसलिए मरकरी मरकरी मॉलिक्यूल सिमट जाएँगे और इसकी इनर वॉल दीवारें इसकी गीली वेट नहीं हो पाएँगी। आपने एक एग्जांपल हमने कराया, किस पे कराया, कॉन्सेप्चुअल किस पे कराया बेटा? देखो कॉन्सेप्चुअल किस पे है, साफ दिख रहा है बेटा, ये कॉन्सेप्चुअल हो गया इस पे Intermolecular Force का एक एग्जांपल। और इस पे कॉन्सेप्चुअल बताऊँ तो क्लियर हो जाएगा, ध्यान से देखो। फिर इस पे एक और कॉन्सेप्चुअल अक्सर आता है पेपर में भी, टीचर्स पूछते हैं कि अब बताओ कि जो आपने देखा है शेविंग ब्रश, शेविंग ब्रश को देखो आप, शेविंग ब्रश को हम पानी में डालते हैं जैसे हम शेव करते हैं। आप भी जब बड़े हो गए तो आप भी शेव करते होगे, है कि नहीं? शेविंग वेविंग करते हैं भाई। हम जब शेविंग ब्रश को वाटर में डालते हैं तो आपने देखा होगा उसके जो हेयर्स हैं, ब्रश के जो हेयर्स, हेयर्स जो हेयर्स होते हैं वो अलग-अलग हो जाते हैं, अलग अलग। तो शेविंग ब्रश को जब आप इनसाइड वाटर डालोगे, इनसाइड वाटर, तो सबसे पहले तो मुझे बताओ ध्यान से, जो हेयर है, हेयर एंड हेयर, मतलब ब्रश के जो हेयर्स हैं उनके भी तो जो फोर्स दिखाओगे वो होगा कोहेसिव, और जो वाटर और हेयर के बीच लगेगा वो कौन सा फोर्स होगा, एडेसिव। मतलब हेयर जो हेयर को अट्रैक्ट करेगा वो कोहेसिव सेम सेम है, और जो वाटर हेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा वो एडेसिव है। तो यहाँ पे ये वाला जो फोर्स है, कौन सा फोर्स, एडेसिव फोर्स स्ट्रॉन्गर हो जाता है, किससे, कोहेसिव फोर्स से। एडेसिव फोर्स स्ट्रॉन्गर हो जाता है किससे, कोहेसिव फोर्स। यस, इसलिए मतलब जो वाटर जो अट्रैक्ट करेगा हेयर को वो स्ट्रॉन्गर हो जाएगा, और हेयर हेयर को एक दूसरे को जो अपनी तरफ खींचेगा चिपकने के लिए वो वीक होगा, तो ये चिपकने के बजाय फैल जाएँगे। ये वाटर के अंदर की कहानी। लेकिन जब यही, जब यही एयर में आता है, जब हम पानी से बाहर निकाल देते हैं ब्रश को, तो आपने देखा होगा, हमने भी फील किया है, तो उस केस में क्या होता है कि हेयर्स आपस में चिपक जाते हैं। तो जब हम इसको कहां लेकर आते हैं बेटा, एयर में, ब्रश को कहां लेकर आते हैं, एयर में। तो एयर में लेकर आओगे तो सोचो एयर एंड हेयर के बीच जो लगेगा, जो एयर अट्रैक्ट करेगा अब हेयर को, वो क्या होगा यहाँ पे, एडेसिव। अलग। और हेयर और हेयर के बीच लगेगा वो तो आपको पता ही है, हेयर और हेयर के बीच जो लगेगा वो तो होता ही है कोहेसिव।
तो यहाँ पे क्या होता है, जब वो ब्रश बाहर आता है, एयर में जाता है, तो हेयर और हेयर, दो हेयर्स के बीच, जो ब्रश के हेयर्स हैं उनके बीच जो फोर्स है वो स्ट्रॉन्गर हो जाता है। और जो एयर, वहाँ तो हवा है, एयर जो अट्रैक्ट करता है ब्रश को अपनी तरफ खींचने के लिए, एडेसिव फोर्स, वो वीक हो जाता है। तो आपस में ये स्टिक कर जाते हैं, चिपक जाते हैं। वाटर के अंदर ब्रशेस अलग, हेयर्स अलग हो जाते हैं क्योंकि वहाँ एडेसिव फोर्स बड़ा होता है, किससे? कोहेसिव फोर्स। जब उसे हम बाहर एयर में डालेंगे, हवा में डालेंगे तो बेटा उल्टा हो जाएगा। एयर जो अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ, अब हेयर को एडेसिव अलग अलग है और आपस में हेयर हेयर में कोहेसिव वो स्ट्रॉन्गर हो जाएगा, तो हेयर्स आपस में स्टिक हो जाते हैं एयर में और वाटर में हेयर्स अलग हो जाते हैं। एग्जाम्पल बता रहा हूं, ये सब किस पे बता रहा हूं, ये सब प्रैक्टिकल एग्जाम्पल Intermolecular Force पे कोहेसिव और एडेसिव फोर्स के कॉन्सेप्ट को क्लियर कर। कुछ बच्चों ने कहा सर एक और एग्जाम्पल बताओ, अच्छा लग रहा है मेरे को एग्जाम्पल, आवाज आ गई मेरे को, सुनाई दे दिया आप लोगों का, तो बोले सर सर आप लोगों के लिए एक और एग्जाम्पल हम रख दें। देखो मान लो आपके पास एक क्लीन ग्लास सरफेस, क्या है? Clean glass, glass surface, clean साफ साफ एक ग्लास सरफेस। इस ग्लास सरफेस पे अगर आप वाटर को करोगे तो वाटर जो है ना बेटा वो स्प्रेड फैल जाए। लेकिन अगर इस पे, इसी ग्लास सरफेस पे ध्यान से सुनो, इसी ग्लास सरफेस पे मर्क्यूरी को करोगे, मर्क्यूरी को रखोगे बेटा, तो मर्क्यूरी नो स्प्रेड, फैलेगा नहीं, वो सिकुड़ के एक ड्रॉप बना देगा, नो स्प्रेड, वो स्प्रेड उतना स्प्रेड नहीं हो पाएगा, ड्रॉप की ड्रॉप की शक्ल में आ जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, वाटर के केस में ध्यान से देखना, वाटर के केस में क्या होता है, वाटर वाटर के बीच क्या लगेगा, वाटर एंड वाटर के बीच जो फोर्स लगेगा वो क्या होगा बेटा, बोलोगे सर वो कोहेसिव होगा। और जो ग्लास मॉलिक्यूल वाटर को अपनी तरफ खींचेगा, क्योंकि दूसरा यहाँ तो ग्लास और वाटर है, तो वाटर वाटर में ग्लास, और ग्लास तो वाटर मॉलिक्यूल को अपनी तरफ खींचेगा, ग्लास एंड वाटर मॉलिक्यूल, ये जो फोर्स लगाएँगे वो क्या होगा, एडेसिव होगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो एडेसिव फोर्स होता है ना बेटा, किसके बीच, ग्लास एंड वाटर, जो ग्लास का मॉलिक्यूल वाटर को अपनी तरफ खींचता है वो स्ट्रॉन्गर हो जाता है, किससे, जो कोहेसिव फोर्स लगता है किसके बीच, वाटर एंड वाटर के बीच। तो इसलिए वाटर पूरी तरह से स्प्रेड हो जाता है, फैल जाता है। यहाँ आओगे अगर तो यहाँ पे मर्क्यूरी एंड मर्क्यूरी के बीच जो लगेगा वो कौन सा फोर्स होगा? बोलोगे कोहेसिव फोर्स होगा सर, ऑब्वियसली कोहेसिव फोर्स होगा। और ग्लास और मर्क्यूरी के बीच जो लगेगा अट्रैक्शन, जो ग्लास का मॉलिक्यूल मर्क्यूरी को अपनी तरफ खींचेगा, ग्लास एंड मर्क्यूरी के बीच जो लगेगा वो होगा एडेसिव। तो यहां पर क्या होता है, जो कोहेसिव फोर्स है वो स्ट्रॉन्गर हो जाता है किससे? एडेसिव। मतलब मरकरी मरकरी के बीच जो अट्रैक्शन होगा वो स्ट्रॉन्गर होगा और ग्लास और मरकरी के बीच होगा वो उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होगा। तो ये वहां पे मरकरी स्प्रेड ना होकर थोड़ा सा ड्रॉप में आ जाता है, थोड़ा सा ओवल शेप में या कंप्लीट स्फेरिकल शेप में वो सिकुड़ जाता है। तो यहां पे अगर कोई पूछे, ड्रॉप नहीं लिखोगे तब भी चलेगा, उसको बाद में बता देंगे। यहां पे पूछे कि तीन ग्लास सरफेस पे वाटर क्यों स्प्रेड हो जाता है, क्योंकि यहां बोलोगे क्योंकि यहां पे एडेसिव फोर्स, किसकी एडेसिव का मतलब अलग अलग बीच, अलग मॉलिक्यूल्स के बीच, ग्लास एंड वाटर यहाँ पे है वो स्ट्रॉन्गर है, और कोहेसिव फोर्स वाटर वाटर के बीच है वो कम, एडेसिव ज्यादा होता है, कोहेसिव कम हो जाता है, इसलिए वाटर स्प्रेड हो जाता है। और यहां अगर मर्क्यूरी की बात करें बेटा तो मर्करी मर्क्यूरी के बीच कोहेसिव है और ग्लास और मर्क्यूरी के बीच एडेसिव है, यहां कोहेसिव स्ट्रॉन्गर है, मर्करी मर्करी का अट्रैक्शन वो स्ट्रॉन्गर है और नीचे से ग्लास का मर्करी पे अट्रैक्शन कम है, तो ये ऑब्वियसली बात है उतना स्प्रेड नहीं होगा। फिर तो मर्करी और स्प्रेड कौन कराएगा, जो मर्करी और लिक्विड के बीच अट्रैक्शन होगा वो अगर ज्यादा है तो स्प्रेड हो गया और वो कम है तो स्प्रेड नहीं। आज के इस वीडियो में मैंने आपको Intermolecular Force, उस पे दो तीन कॉन्सेप्चुअल्स बहुत अच्छे से बताए। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। हम नेक्स्ट वीडियो में एक बिल्कुल नए टॉपिक सरफेस टेंशन के साथ मिलेंगे। तब तक अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना, आगे शेयर भी करते रहना बेटा। हम मिलते हैं, तब तक टेक केयर, बाय बाय।